सभी को मैं बताता हूँ कैसे आप सभी को भरना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे जो है सबसे पहले आप सभी का आ गया स्ववित्त पोषित, आपको इसी को रहने देना है। दूसरे में पाठ्यक्रम के नाम में आपको सिलेक्ट करना है, पाठ्यक्रम के नाम में आईटीआई का कोर्स। और दूसरा जो सिलेक्ट करेंगे साथियों, यहाँ पे टच करेंगे तो आपको फिटर इलेक्ट्रीशियन आ जाएगा। आपका जो भी ट्रेड होगा उसे सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं फिटर का भर रहा हूँ। उसके बाद नीचे वाले में ये आपका अपने आप जो है भरा हुआ आ जाएगा। इसका मतलब मैं आपको बता दूं, अगर नहीं भरा हुआ आता है तो आपको कैसे भरना है। देखिए ये पहले वर्ष में आपका एडमिशन हो रहा है तो ये पहला वर्ष है और ये जो है ये दो साल का आपका कोर्स होता है। तो ये चीज़ आ जाएगा अपने आप, आपको भरने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे पाठ्यक्रम की पात्रता में आप क्या डालेंगे, हाई स्कूल आपको डालना है, जिनका एडमिशन हाई स्कूल से हुआ है। तो आईटीआई हाई स्कूल से होती है तो आप सभी को क्या डालना है, हाई स्कूल को डाल के रखना है। उसके बाद साथ में प्रवेश की तिथि आपको अपने कॉलेज से पूछ लेना है कि आपका किस तारीख को एडमिशन हुआ है। उसके बाद पंजीयन क्रमांक, ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, आपको अपने कॉलेज से पता कर लेना है। उसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पे आपको डालना है आवासीय हैं या दिवासी, दिवा दिवा छात्र हैं, तो यहाँ पे आपको डालना है दिवा छात्र। जो छात्र जैसे गवर्नमेंट कॉलेज में है वहाँ पे हॉस्टल लेके रह रहे हैं तो वो आवासीय छात्र डालेंगे, और भी इन्फॉर्मेशन होगी उन्हें भरना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, इस जगह पे देख पा रहे हैं आपको हाई स्कूल की डालनी पड़ेगी। यहाँ पे उत्तीर्ण होने के बाद पूर्णांक प्राप्तांक कितने प्रतिशत है वो डालना पड़ेगा और यहाँ पे पूरा डिटेल जो है आपको भर लेना है यहाँ लास्ट तक। उसके बाद आगे यहाँ पे आपको कैप्चर कोड डाल के नीचे जो है सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो आइए हम इसको यहाँ पे थोड़ा सा रह गया है, इस चीज़ को नहीं फिल किया अभी मैंने, इस चीज़ को फिल करके आप सभी को फिर मैं दिखाता हूँ आगे। तो यहाँ पे मैंने जो है डाल दिया है बोर्ड जो है हमारा यूपी बोर्ड है, यहाँ पे डाल दिया। अगर आपको इसके अलावा भी कुछ और सेक्शन ऐड करना है, इंटर की डिटेल या क्लास आठ की, तो यहाँ पे सिलेक्ट करके आप और जो है कॉलम ऐड कर सकते हैं। तो मुझे और कुछ नहीं करना चाहती हूँ। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सीधे चलेंगे और सबमिट पे जो है क्लिक कर देंगे। तो आपको सारा चीज़ जो है सही से भर के रखना है। यहाँ पे देख पा रहे हैं अब जो है मेरा शैक्षणिक वाला जो है पूरा हो गया। अब कहाँ पे आ गया, निजी वाले पे आ गया। अब यहाँ पे जो है हमें निजी की डिटेल जो है भरनी है। चलिए हम भर लेते, फिर आपको आगे जो है मैं दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद आगे आपको क्या करना है, अगर हम चर्चा करें तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अगर आप किसी भी प्रकार के विकलांग हैं तो आप इस पर सिलेक्ट करेंगे। जैसे सिलेक्ट करेंगे तो आपको कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। अगर इसमें से आप कुछ नहीं है तो आपको सिलेक्ट नहीं करना है। सिलेक्ट नहीं करेंगे तो ये सारे नीचे वाले कॉलम आपको भरने नहीं पड़ेंगे। अगर आप सिलेक्ट करते तो आपको कॉलम भरने पड़ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे राशन कार्ड आईडी संख्या दिया है, ज़रूरी नहीं है, अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं, अच्छी बात है। उसके बाद नीचे साथियों माता जी का नाम दिया है, फिर कैप्चर कोड दिया है, कैप्चर कोड आपको डाल के क्या करना है, अपडेट पे क्लिक कर देना है। जैसे अपडेट पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं लास्ट वाले ऑप्शन पर आ गया है और यहाँ पे आपको नॉन रिफंडेबल शुल्क कितना डालना है वो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, उसे डाल के कैप्चर डालना है। तो चलिए हम डाल देते, फिर आपको आगे जो है बता। तो यहाँ पे बहुत सारे छात्र परेशान हो जाते हैं, उनको बता दें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे क्या डालना है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं नॉन रिफंडेबल शुल्क है। ये आपको देखिए जो गवर्नमेंट कॉलेज है वो आपको अपने कॉलेज में पूछते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस बहुत कम होती है, शायद चार सौ अस्सी रुपये जो है डालना पड़ेगा।
जिस कॉलेज में जितना एडमिशन फ़ीस लिए, जहाँ पे चार सौ अस्सी लिए वहाँ पे चार सौ अस्सी डालना पड़ेगा, तो आपको रसीद मिला होगा। उसके बाद हमारे कॉलेज का जो है साथियों, प्राइवेट कॉलेज का अलग अलग फ़ीस होता है, तो हमारे कॉलेज का जो फ़ीस है वो है अठारह हज़ार, तो मैंने अठारह हज़ार डाल दिया। उसके बाद क्या करेंगे, नीचे कैप्चर कोड डाल के और यहाँ पे मैंने अपडेट पे क्लिक कर दिया। जैसे अपडेट पे क्लिक कर दिया, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आगे आ गया। अब आगे हम आप सभी को जो है दिखाते हैं क्या क्या करना है। उसके बाद साथियों हम यहाँ पे आ गए। उसके बाद गत वर्ष परीक्षा प्रणाली मैंने डाल दिया, मतलब इस वर्ष के आपका लास्ट वर्ष में आपने जो पास किया उसकी डिटेल डालनी है। आप परीक्षा प्रणाली कौन सी थी, वार्षिक थी या कौन सी थी वो डालना है, और प्राप्तांक मतलब कितना आपने प्राप्त किया, पूर्णांक कितना था वो डालना है। उसके बाद आपका ये अपने आप आ जाएगा। उसके बाद आपको अपने कॉलेज का जो है नाम डाल देना है। कॉलेज का नाम डाल के नीचे कैप्चर कोड डालना है साथियों। कैप्चर कोड डालने के बाद आपको अपडेट पर जो है क्लिक कर देना है। जैसे अपडेट पर क्लिक करेंगे आप जो है आगे आ जाएंगे अगले पेज पर, और यहाँ पे आपको दिखा है आपके आवेदन पत्र की विशिष्टि सफलतापूर्वक जो है भर दी गई है। आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं। उसके बाद अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं साथियों, हमारा जो स्टेप आ गया वो स्टेप थ्री आ गया। स्टेप थ्री में क्या है, अपलोड डॉक्यूमेंट, इसमें आ गया। अब हम इसमें आगे आने के बाद आगे जो है चलते हैं और आगे भरते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही हम थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ नीचे ऑप्शन आ जाएगा, और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कहाँ तक आपका भर दिया गया, ये क्लिक हो गया, ये सारी चीज़ जो है सही हो गया। अब आपका आ गया संशोधन करना है, यहाँ पे आप यहाँ पे इतना जो है देख पा रहे हैं। तो अब हमें क्या करना है उसके बारे में हम आपको आगे जो है बताते हैं। प्लीज़ वीडियो पे जो है लास्ट तक बने रहना। ये पूरा डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे जो है देख पा रहे हैं, सब कुछ यहाँ पे इतना जो है आगे है, हम आगे चल के दिखाते हैं। अब क्या करना है आपको आगे यहाँ पे जो है थ्री तीनों लाइन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ नीचे आना है, और यहाँ नीचे आने के बाद आपको आवेदन पत्र को अगर आपको संशोधन करना है तो आपको इस पर क्लिक करके संशोधन कर सकते हैं, नहीं तो आपको आय एवं जात प्रमाण पत्र पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे यहाँ से आपको जो है पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, आय प्रमाण पत्र संख्या भरना है, उसके बाद उसका क्रमांक डालना है, उसके बाद कैप्चर कोड डाल के जो है सबमिट कर देना। आइए हम करते हैं फिर आपको दिखा। उसके बाद साथियों अब आप यहाँ पे देख पा रहे हो मैंने जो डिटेल है वो डाल दी है। आय प्रमाण पत्र में आपको जो डिटेल है वो भर के क्या करना है, सबमिट कर देना है। जैसे मैं सबमिट करता हूँ आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ गया। आ, पूरा डिटेल यहाँ पे नीचे आप देख पा रहे हैं। वेरीफाई इनकम डिटेल पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पे दे रहा है मिलान जो है यहाँ पे आ, लिख के आ गया ना कि ग्रीन कलर में मिलान जो है ये सफल हो गया है। इसके बाद आगे क्या करना है, ये सफल हो गया। इसी प्रकार से आपको क्या करना है, जात प्रमाण पत्र का भी कर देना है। आइए करके आपको दिखाते हैं। अब यहाँ पे साथियों आप देख पा रहे हैं मैंने जो है आ, आय प्रमाण पत्र के बाद मैंने जात प्रमाण पत्र की जो डिटेल है वो मैंने भर दिया है। और उसके बाद क्या करते हैं, कैप्चर कोड डाल के सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद जैसे मैंने क्लिक किया यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पूरा डिटेल आ गया जात प्रमाण पत्र का। इसके बाद मैं क्या करूँगा, जात प्रमाण पत्र भी जो है आ, वो कर दूँगा। उसके बाद हमारा जो स्टेप है वो जो है पूरा हो गया। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं वो स्टेप मेरा पूरा हो गया। अब हम आगे स्टेप फोर पे, स्टेप फोर पे आने के बाद हम आपको आगे दिखाते हैं क्या करना है। अभी यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे तीन लाइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे नीचे तीन लाइन पे क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे आएगा आप सभी का आ, आधार नंबर वेरिफिकेशन, यहाँ पे देख पा रहे हैं प्रमाण प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डाल के वेरिफिकेशन आपको करना है। तो चलिए हम इस पर जो है क्लिक कर लेते हैं वेरिफिकेशन के लिए। और यहाँ पे आने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आपको आधार नंबर डालना है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दिया है तीन ओ टी पी, तीन बार प्रयास करना है। तो आइए इसके बाद हम आपके आप सभी को जो है तो यहाँ पे मैंने साथियों जो है डिटेल पूरा कर दिया है, जो आधार कार्ड नंबर है वो मैंने डाल दिया है। बाकी यहाँ पे आ, मैंने क्लिक किया, इसके बाद कैप्चर कोड डाल के मैं क्या करूँगा, वेरीफाई आधार पे क्लिक करूँगा। आप सभी को डिटेल सही डालना है, तीन ही ओटीपी आप सभी को जो है मिलेगी। तो इसके बाद आप यहाँ पे आएंगे और नीचे जो है देख पा रहे हैं आधार कार्ड का जो वेरिफिकेशन है वो यहाँ पे आप जो है देख पा रहे हैं यहाँ पे सही हो गया है। अब हमें क्या करना है इसके बारे में बताते हैं। अब आपको क्या करना है साथियों, फिर से तीन तीन डॉट वाली जो लाइन है इस पर क्लिक करना है और नीचे आप करेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे आएगा, यहाँ इसके नीचे आप सभी को दिखाएगा एन सी पी आई द्वारा सत्यापन। चलिए हम उस पर क्लिक कर लेते हैं, फिर आप सभी को मैं दिखाते हैं। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो जैसे उस पर सत्यापन के लिए क्लिक करेंगे साथियों, कुछ इस प्रकार का जो डिटेल है आपको देखने को मिल जाएगा। Check N P C I status आपको यहाँ पे नीचे जो है आ, क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप इस पर नीचे क्लिक करेंगे साथियों तो यहाँ पे आपकी जो डिटेल आएगी स्टेटस वो आ, दिखा देगा। आइए हम करके उसके बाद आप सभी को जो है हम दिखाते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने क्लिक किया साथियों, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एन पी सी आई का जो स्टेटस है वो नहीं दिखा रहा है। ये बोल रहा है कि लिंक डेट इतना था जो कि लिंक नहीं किया गया, और ये देकर दिखा रहा है कि ग्यारह तारीख को आज जो है मतलब मैंने चेक किया इतने तारीख तक इनएक्टिव है, एक्टिव नहीं है। तो आपको क्या करना है, फटाफट बैंक जाके एन पी सी आई को चालू करा लेना। सभी को मैं बताता हूँ कैसे आप सभी को भरना है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे जो है सबसे पहले आप सभी का आगे शोभित पोषित आपको इसी को रहने देना है। दूसरे में पाठ्यक्रम के नाम में आपको सिलेक्ट करना है, पाठ्यक्रम के नाम में आईटीआई का कोर्स। और दूसरा जो सिलेक्ट करेंगे साथियों यहाँ पे टच करेंगे तो आपको फिटर इलेक्ट्रीशियन आ जाएगा। आपका जो भी ट्रेड होगा उसे सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मैं फिटर का भर रहा हूँ। उसके बाद नीचे वाले में ये आपका अपने आप जो है भरा हुआ आ जाएगा। इसका मतलब मैं आपको बता दूं, अगर नहीं भरा हुआ आता है तो आपको कैसे भरना है। देखिए ये पहले वर्ष में आपका एडमिशन हो रहा है तो ये पहला वर्ष है और ये जो है ये दो साल का आपका कोर्स होता है। तो ये चीज़ आ जाएगा अपने आप, आपको भरने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे पाठ्यक्रम की पात्रता में आप क्या डालेंगे, हाई स्कूल आपको डालना है, जिनका एडमिशन हाई स्कूल से हुआ है। तो आईटीआई हाई स्कूल से होती है तो आप सभी को क्या डालना है, हाई स्कूल को डाल के रखना है। उसके बाद साथ में प्रवेश की तिथि आपको अपने कॉलेज से पूछ लेना है कि आपका किस तारीख को एडमिशन हुआ है। उसके बाद पंजीयन क्रमांक, ये आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है, आपको अपने कॉलेज से पता कर लेना है। उसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ पे आपको डालना है आवासीय हैं या दिवासी दिवा दिवा छात्र हैं, तो यहाँ पे आपको डालना है दिवा छात्र। जो छात्र जैसे गवर्नमेंट कॉलेज में है वहाँ पे हॉस्टल लेके रह रहे हैं तो वो आवासीय छात्र डालेंगे, और भी इंफॉर्मेशन होगी उन्हें भरना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस जगह पे देख पा रहे हैं आपको हाई स्कूल की डालनी पड़ेगी। यहाँ पे उत्तीर्ण होने के बाद पूर्णांक प्राप्तांक कितने प्रतिशत है वो डालना पड़ेगा।
और यहाँ पे पूरा डिटेल जो है आपको भर लेना है यहाँ लास्ट तक। उसके बाद आगे यहाँ पे आपको कैप्चर कोड डाल के नीचे जो है सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो आइए हम इसको यहाँ पे थोड़ा सा रह गया है, इस चीज़ को नहीं फिल किया अभी मैंने, इस चीज़ को फिल करके आप सभी को फिर मैं दिखाता हूँ आगे। तो यहाँ पे मैंने जो है डाल दिया है बोर्ड जो है हमारा यूपी बोर्ड है, यहाँ पे डाल दिया। अगर आपको इसके अलावा भी कुछ और सेक्शन ऐड करना है, इंटर की डिटेल या क्लास आठ की, तो यहाँ पे सिलेक्ट करके आप और जो है कॉलम ऐड कर सकते हैं। तो मुझे और कुछ नहीं करना चाहती हूँ। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, सीधे चलेंगे और सबमिट पे जो है क्लिक कर देंगे। तो आपको सारा चीज़ जो है सही से भर के रखना है। यहाँ पे देख पा रहे हैं अब जो है मेरा शैक्षणिक वाला जो है पूरा हो गया। अब कहाँ पे आ गया, निजी वाले पे आ गया। अब यहाँ पे जो है हमें निजी की डिटेल जो है भरनी है। चलिए हम भर लेते, फिर आपको आगे जो है मैं दिखाता हूँ स्टेप बाय स्टेप। उसके बाद आगे आपको क्या करना है, अगर हम चर्चा करें तो आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अगर आप किसी भी प्रकार के विकलांग हैं तो आप इस पर सिलेक्ट करेंगे। जैसे सिलेक्ट करेंगे तो आपको कुछ ऑप्शन आ जाएंगे। अगर इसमें से आप कुछ नहीं है तो आपको सिलेक्ट नहीं करना है। सिलेक्ट नहीं करेंगे तो ये सारे नीचे वाले कॉलम आपको भरने नहीं पड़ेंगे। अगर आप सिलेक्ट करते तो आपको कॉलम भरने पड़ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे राशन कार्ड आईडी संख्या दिया है, ज़रूरी नहीं है, अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं, अच्छी बात है। उसके बाद नीचे साथियों माता जी का नाम दिया है, फिर कैप्चर कोड दिया है। कैप्चर कोड आपको डाल के क्या करना है, अपडेट पे क्लिक कर देना है। जैसे अपडेट पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे देख पा रहे हैं लास्ट वाले ऑप्शन पर आ गया है। और यहाँ पे आपको नॉन रिफंडेबल शुल्क कितना डालना है वो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, उसे डाल के कैप्चर डालना है। तो चलिए हम डाल देते फिर आपको आगे जो है बता। तो यहाँ पे बहुत सारे छात्र परेशान हो जाते हैं, उनको बता दें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे क्या डालना है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं नॉन रिफंडेबल शुल्क है। ये आपको देखिए जो गवर्नमेंट कॉलेज है वो आपको अपने कॉलेज में पूछते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस बहुत कम होती है, शायद चार सौ अस्सी रुपये जो है डालना पड़ेगा। जिस कॉलेज में जितना एडमिशन फ़ीस लिए, जहाँ पे चार सौ अस्सी लिए वहाँ पे चार सौ अस्सी डालना पड़ेगा, तो आपको रसीद मिला होगा। उसके बाद हमारे कॉलेज का जो है साथियों, प्राइवेट कॉलेज का अलग अलग फ़ीस होता है। तो हमारे कॉलेज का जो फ़ीस है वो है अठारह हज़ार, तो मैंने अठारह हज़ार डाल दिया। उसके बाद क्या करेंगे, नीचे कैप्चर कोड डाल के और यहाँ पे मैंने अपडेट पे क्लिक कर दिया। जैसे अपडेट पे क्लिक कर दिया, आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आगे आ गया। अब आगे हम आप सभी को जो है दिखाते हैं क्या क्या करना है। उसके बाद साथियों हम यहाँ पे आ गए। उसके बाद गत वर्ष परीक्षा प्रणाली मैंने डाल दिया, मतलब इस वर्ष के आपका लास्ट वर्ष में आपने जो पास किया उसकी डिटेल डालनी है। आप परीक्षा प्रणाली कौन सी थी, वार्षिक थी या कौन सी थी वो डालना है। और प्राप्तांक मतलब कितना आपने प्राप्त किया, पूर्णांक कितना था वो डालना है। उसके बाद आपका ये अपने आप आ जाएगा। उसके बाद आपको अपने कॉलेज का जो है नाम डाल देना है। कॉलेज का नाम डाल के नीचे कैप्चर कोड डालना है साथियों। कैप्चर कोड डालने के बाद आपको अपडेट पर जो है क्लिक कर देना है। जैसे अपडेट पर क्लिक करेंगे आप जो है आगे आ जाएंगे अगले पेज पर और यहाँ पे आपको दिखा है आपके आवेदन पत्र की विशिष्टि सफलतापूर्वक जो है भर दी गई है। आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं।
उसके बाद अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं साथियों हमारा जो स्टेप आ गया वो स्टेप थ्री आ गया। स्टेप थ्री में क्या है, अपलोड डॉक्यूमेंट। इसके बाद आगे जो है चलते हैं और आगे भरते हैं। यहाँ पे आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही हम थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ नीचे ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कहाँ तक आपका भर दिया गया, ये क्लिक हो गया, ये सारे चीज़ जो है सही हो गया। अब आपका आ गया संशोधन करना है, यहाँ पे आप यहाँ पे इतना जो है देख पा रहे हैं। तो अब हमें क्या करना है उसके बारे में हम आपको आगे जो है बताते हैं। प्लीज़ वीडियो पे जो है लास्ट तक बने रहना। ये पूरा डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे जो है देख पा रहे हैं, सब कुछ यहाँ पे इतना जो है आगे है, हम आगे चल के दिखाते हैं। अब क्या करना है आपको आगे यहाँ पे जो है थ्री तीनों लाइन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ नीचे आना है और यहाँ नीचे आने के बाद आपको आवेदन पत्र को अगर आपको संशोधन करना है तो आपको इस पर क्लिक करके संशोधन कर सकते हैं, नहीं तो आपको आय एवं जात प्रमाण पत्र पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे यहाँ से आपको जो है पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं आय प्रमाण पत्र संख्या भरना है, उसके बाद उसका क्रमांक डालना है, उसके बाद कैप्चर कोड डाल के जो है सबमिट कर देना। आइए हम करते हैं फिर आपको दिखा। उसके बाद साथियों अब आप यहाँ पे देख पा रहे हो मैंने जो डिटेल है वो डाल दिया है। आय प्रमाण पत्र में आपको जो डिटेल है वो भर के क्या करना है, सबमिट कर देना है। जैसे मैं सबमिट करता हूँ आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ गया। आ, पूरा डिटेल यहाँ पे नीचे आप देख पा रहे हैं। वेरीफाई इनकम डिटेल पे आपको क्या करना है, क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पे दे रहा है मिलान जो है यहाँ पे आ, लिख के आ गया ना कि ग्रीन कलर में मिलान जो है ये सफल हो गया है। इसके बाद आगे क्या करना है, ये सफल हो गया। इसी प्रकार से आपको क्या करना है, जात प्रमाण पत्र का भी कर देना है। आइए करके आपको दिखाते हैं। अब यहाँ पे साथियों आप देख पा रहे हैं मैंने जो है आय प्रमाण पत्र के बाद मैंने जात प्रमाण पत्र की जो डिटेल है वो मैंने भर दिया है। और उसके बाद क्या करते हैं, कैप्चर कोड डाल के सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद जैसे मैंने क्लिक किया यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पूरा डिटेल आ गया जात प्रमाण पत्र का। इसके बाद मैं क्या करूँगा, जात प्रमाण पत्र भी जो है आ, वो कर दूँगा। उसके बाद हमारा जो स्टेप है वो जो है पूरा हो गया। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं वो स्टेप मेरा पूरा हो गया। अब हम आगे स्टेप फोर पे, स्टेप फोर पे आने के बाद हम आपको आगे दिखाते हैं क्या करना है। अभी यहाँ पे आने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे तीन लाइन पे क्लिक करना है। यहाँ पे नीचे तीन लाइन पे क्लिक करेंगे, यहाँ नीचे आएगा आप सभी का आ, आधार नंबर वेरिफिकेशन। यहाँ पे देख पा रहे हैं प्रमाण प्रमाणीकरण हेतु आधार नंबर डाल के वेरिफिकेशन आपको करना है। तो चलिए हम इस पर जो है क्लिक कर लेते हैं वेरिफिकेशन के लिए। और यहाँ पे आने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे हैं आपको आधार नंबर डालना है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दिया है तीन ओ टी पी, तीन बार प्रयास करना है। तो आइए इसके बाद हम आपके आप सभी को जो है तो यहाँ पे मैंने साथियों जो है डिटेल पूरा कर दिया है। जो आधार कार्ड नंबर है वो मैंने डाल दिया है। बाकी यहाँ पे आ, मैंने क्लिक किया, इसके बाद कैप्चर कोड डाल के मैं क्या करूँगा, वेरीफाई आधार पे क्लिक करूँगा। आप सभी को डिटेल सही डालना है, तीन ही ओ टी पी आप सभी को जो है मिलेगी। तो इसके बाद आप यहाँ पे आएंगे और नीचे जो है देख पा रहे हैं आधार कार्ड का जो वेरिफिकेशन है वो यहाँ पे आप जो है देख पा रहे हैं यहाँ पे सही हो गया है। अब हमें क्या करना है इसके बारे में बताते हैं। अब आपको क्या करना है साथियों, फिर से तीन तीन डॉट वाली जो लाइन है इस पर क्लिक करना है और नीचे आप करेंगे तो यहाँ पे आपको नीचे आएगा यहाँ इसके नीचे आप सभी को दिखाया गया एन सी पी आई द्वारा सत्यापन। चलिए हम उस पर क्लिक कर लेते हैं, फिर आप सभी को मैं दिखाते हैं। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो जैसे उस पर सत्यापन के लिए क्लिक करेंगे साथियों, कुछ इस प्रकार का जो डिटेल है आपको देखने को मिल जाएगा। Check N P C I status आपको यहाँ पे नीचे जो है आ, क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप इस पर नीचे क्लिक करेंगे साथियों तो यहाँ पे आपकी जो डिटेल आएगी स्टेटस वो आ, दिखा देगा। आइए हम करके उसके बाद आप सभी को जो है हम दिखाते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैंने क्लिक किया साथियों, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एन पी सी आई का जो स्टेटस है वो नहीं दिखा रहा है। ये बोल रहा है कि लिंक डेट इतना था जो कि लिंक नहीं किया गया, और ये देकर दिखा रहा है कि ग्यारह तारीख को आज जो है, मतलब मैंने चेक किया इतने तारीख तक इनएक्टिव है, एक्टिव नहीं है। तो आपको क्या करना है, फटाफट
रह गया है। तो यहाँ थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, उसके बाद नीचे अगर हम आप सभी को दिखाएँ थोड़ा बड़ा कर देते हैं, फिर आप सभी को अच्छे से दिखेगा। तो यहाँ पे आप सभी जो है देख पा रहे होंगे साथियों, यहाँ तक हमारा हो गया है आय जात प्रमाणीकरण आधार नंबर भी। अभी यहाँ पे बैंक सत्यापन के लिए क्लिक करेंगे, अगर आपका लिंक होगा तो आपका डिटेल हो जाएगा। उसके बाद साथियों कुछ नहीं करना है, आपका हाई स्कूल प्रमाणीकरण है तो ओ टी पी करना पड़ेगा, मतलब ये भी हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने फॉर्म को प्रिंट करके कॉलेज में जमा कर देना है। तो जैसे ये एन पी सी आई होगा साथियों, इसके बाद दो तीन दिन के बाद मैं पूरा कंप्लीट वीडियो फिर से बना के आप सभी को भेजूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप फॉर्म भरना चाहते हैं तो एन पी सी आई का सत्यापन करके आपको हाई स्कूल प्रमाणीकरण हेतु कर देना है। उसके बाद आपको प्रिंट डाउनलोड करके अपने कॉलेज में जमा कर देना है। इसके आगे जैसे ही बनेगी साथियों वीडियो, आ, मतलब एन पी सी आई कंप्लीट होगा इस छात्र का, आ, मतलब इसके बाद मैं आप सभी को जो वीडियो प्रोवाइड कर दूंगा। I hope आप सभी को जानकारी समझ में आई होगी। अगला पार्ट जल्दी ही मैं कोशिश करूँगा आप सभी को मिलने के।